Salman Khan और katrina kaif की action packed film Tiger 3 Diwali के दिन रिलीज हुई थी, जिसका बजट 300 करोड़ के आसपास था। दिवाली के दिन रिलीज होने के बावजूद पहले दिन इस फिल्म ने 44.5 करोड़ की अच्छी खासी कमाई की थी। हालांकि पिछले दो दिनों से salman khan की फिल्म के कलेक्शन में भारी गिरावट आई है। tiger 3 ने रिलीज के छठे दिन यानी शुक्रवार को कितने करोड़ का कलेक्शन किया, जानने के लिए वीडियो में बने रहें और सब्सक्राइब कर लीजिए ENT LIVE को, ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो। salman khan की फिल्म tiger 3 के रिलीज का फैंस को बेसब्री से इंतजार था। वहीं जब ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हुई तो दिवाली के त्योहार के बावजूद इसे देखने के लिए थिएटर्स में ऑडियंस की भीड़ लग गई और शो हाउसफुल हो गया। इसी के साथ पहले दिन 44 करोड़ से ज्यादा का कलेक्शन करने वाली tiger 3 ने रिलीज के पहले पांच दिनों में 188.25 करोड़ की शानदार कमाई की है। लेकिन बुधवार से फिल्म की कमाई में गिरावट आई है। वहीं अब फिल्म के रिलीज के छठे दिन यानी शुक्रवार की कमाई के शुरुआती आंकड़े आ गए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक tiger 3 ने रिलीज के छठे दिन यानी शुक्रवार को 13.25 करोड़ की कमाई की है। tiger 3 की कमाई में बेशक गिरावट हुई है, लेकिन ये फिल्म अब 200 करोड़ का आंकड़ा पार कर गई है और इसी के साथ tiger 3 साल 2023 की 200 करोड़ से ज्यादा कमाई करने वाली एक और फिल्म बन गई है। हालांकि tiger 3 शाहरुख खान की Pathaan jawan का रिकॉर्ड तोड़ने से अभी कोसों दूर है। वहीं मेकर्स को अब वीकेंड पर फिल्म के कलेक्शन में उछाल आने की पूरी उम्मीद है। लेकिन रविवार को नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 का फाइनल मैच है। ऐसे में फिल्म को रविवार को बड़ा झटका लग सकता है। अब देखना यह है कि tiger 3 शनिवार और रविवार की छुट्टी पर कितनी कमाई कर पाती है। आपको क्या लगता है, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं और देखते रहें ENT LIVE.